देश भर में साध्यों का सीजन चल रहा है ऐसे में सोशल मीडिया पर आए दिन शादी की रस्मों के कुछ मज़ेदार और अनकहे वीडियो सामने आ रहे हैं अब एक ऐसा ही एक शादी का वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है जिस वीडियो में दुल्हा अपनी दुल्हन को कंधे पर लेकर नदी पार करता नजरा रहा है दरसल ये वीडियो बिहार के किसन गंज का है जहां लोहा गाडा गाओं के रहने वाला दुल्हा सिवा कुमार सिंग बारात लेकर पास के ही पलसा गाओं शादी करने गया था लेकिन जब वो शादी के बाद दुल्हन को विदा कराकर वापिस लाता है तो बीच में कनकई नदी परती है आधी नदी तो दुल्हन शहीत सारे बाराती नाओं से पार कर लेते हैं लेकिन पलसा घाठ पर के बाद बाकी नदी उन्हें पैदल ही पार करनी थी सब तो पैदल नदी को पार्ग करने के लिए तयार हो गए लेकिन नई नवेली दुलहन नदी पार्ग करने से घबरा गई ऐसा देख दुलहे सिवा ने शादी की वचनु को निभाते हुए अपनी दुलहन को कंधे पर उठा लिया और नदी पार्ग करने लगा यह देख उसके साथ आई सारे बाराती खुसी से चिलाने लगे साथ ही किसी ने यह वाक्या फोन पर रिकॉर्ड कर लिया जो इंटरनेट पर जम कर वाइरल हो रहा है वहीं एक यूजर ने इस वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा कि दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे आप सोच रहे होंगे कि देश के इतनी तरक्की करने के बावजूद भी आज यहां के लोगों को इतनी मुसिवत क्यों जेलनी पर रही है तो इसके पीछे की वज़ा यह है कि बिहार का पलसा गाउं भारत का सीमा वर्ती गाउं है यानि कि इस गाउं के बाद नेपाल देश शुरू हो जाता है जिस वज़ा से अब तक इस नदी पर पुल नहीं बन पाया है जिसके चलते लोगों को नदी पार करने के लिए 6 महने नाव और बाकी 6 महने चचरी पुल का सहारा लेना पड़ता है बताते चलें कि इस से पहले भी बिहार राज में इस तरह का वीडियो सामने आ चुका है उस दौरान जून के महने में भारी बारिश होने से बाढ़ आ गई थी जिसके चलते दुलहन का घर भी बाढ़ के पानी से घिर गया था ऐसी स्थिती में दुलहन नाओ में अपनी बारात लेकर दुलहन के घर पहुचा था जिस वीडियो ने भी सोशल मीडिया पर खूब सुर्ख्यां बटोरी थी फिलहाल बिहार में कंधे पर दुलहन को उठाकर नदी पार कराने वाला इस दुलहे का वीडियो इंटरनेट पर चाया हुआ है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें साथ ही देश और दुनिया की खबरों से जुरे रहने के लिए हमारे चैनल तरकस को सब्सक्राइब करना ना भूले